Hey guys, welcome back to our channel. तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे यूएसबी के कलर कोडिंग के बारे में। तो बेसिकली जब भी आप चार्जर वगैरह में देखोगे तो वहाँ पे आपको कुछ अलग अलग टाइप के कलर कोड देखने को मिलेंगे। मतलब कि ये type A to type C है या तो फिर टाइप बी है। तो उसमें जो टाइप ए होता है तो उसका जो सॉकेट होता है उसमें हमें कलर कोड देखने को मिलता है। तो उसी के बारे में आज हम बात करेंगे और यहाँ पे उसके हिसाब से ही हमें स्पीड देखने को मिलती है। तो वीडियो लास्ट तक देखते रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। सबसे पहले तो बता दूं कि मैंने कई सारे वीडियोस बना रखे हैं, जैसे कि पेन ड्राइव में हमें कलर कोड किस तरह से देखने को मिलता है, वहाँ पे थ्री पॉइंट वन कैसे परचेस करें, थ्री पॉइंट ज़ीरो कैसे परचेस करें, टू पॉइंट ज़ीरो में क्या डिफरेंस है, मतलब कि थ्री पॉइंट ज़ीरो और टू पॉइंट ज़ीरो में क्या डिफरेंस है, आप पेन ड्राइव कैसे बाय कर सकते हो, मेमोरी कार्ड में किस तरह से क्लास डिवाइड किए जाते हैं और उनके हिसाब से हमें किस तरह से स्पीड देखने को मिलती है, उन सभी के बारे में मैंने एक अलग-अलग टाइप के वीडियोस बना रखे हैं। वो ज़रूर से जाकर आप चेकआउट करिए ताकि आपको बेटर समझ में आ सके। बात करें यूएसबी केबल्स की तो इसमें हमें कई सारी चीज़ें देखने को मिलती है, जैसे कि इसका जो सॉकेट होता है उसमें भी कई सारे अलग-अलग टाइप के केबल्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि mini USB, type B, type C, type A, इस तरह से कई सारे सॉकेट देखने को मिलते हैं। और उसके अंदर एक कलर कोड दिया जाता है, मतलब कि उनके हिसाब से उनकी जो डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड है वो सब कुछ उनके ऊपर ही डिपेंड होता है। और इसमें हमें U, USB standards भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि वो बताते हैं कि इस केबल से हम कितने, मतलब कि कितने स्पीड से हम डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो वो अलग-अलग टाइप के सिंबल्स होते हैं, वो सब कुछ अलग-अलग, मतलब कि इनकी जो डिटेल है वो बहुत ही ज़्यादा है। अगर अवेलेबल होगा तो मैं आपको फ़ोटोज़ में दिखा दूंगा। बात करेंगे कलर कोड के बारे में तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये सभी केबल्स में हमें अलग-अलग सॉकेट देखने को मिलेंगे। जैसे कि इसमें आप देख सकते हो ये ऑरेंज है, बाकी ये वाइट है, ये ब्लू है। तो उनके जो सॉकेट होते हैं इसके अंदर कलर होता है वो डिफाइन करता है कि इसमें किस तरह से स्पीड मिलेगी और चार्जिंग की स्पीड, डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड वगैरह ये सब कुछ ही यही तय करता है। सबसे पहले बात आती है वाइट की। तो वाइट में आपको इनकी जो जनरेशन है वो वन पॉइंट ज़ीरो और वन पॉइंट वन है। मतलब कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसमें जो कलर कोड है वाइट दिया गया है, जिनका मतलब होता है ये वन पॉइंट ज़ीरो है या तो फिर वन पॉइंट वन है। तो इनकी स्पीड कुछ दस एम बी से लेकर बारह एम बी तक की होती है, ज़्यादातर ये पंद्रह एम बी तक भी जा सकता है। और हाँ, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये सॉकेट वाइट है इसलिए ये वन पॉइंट ज़ीरो ही है। अब आप पीछे की ओर देखोगे तो ये दो केबल है वो माइक्रो यूएसबी है और एक जो केबल है वो यूएसबी सी है। तो USB A to USB C में जो पावर सप्लाई है, मतलब कि जो सप्लाई होती है डेटा ट्रांसफ़र की, वो बढ़ जाएगी। तो ये वन पॉइंट ज़ीरो होगा तब भी इसमें हमें ज़्यादा स्पीड मिलेगी।
तो अब ऐसा नहीं है कि ये वाइट है इसलिए ये जनरेशन काफ़ी कम है, वन वन पॉइंट जीरो है तो ये किसी काम का नहीं है, ऐसा नहीं है। पीछे की ओर भी आपको देखना चाहिए। यहाँ पे टाइप सी है इसलिए इनका जो पावर की जो सप्लाई है वो बढ़ जाएगी, इसलिए डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड भी बढ़ जाएगी, आपको ज़्यादा स्पीड मिलेगी। अब बात आती है ब्लैक टाइप की। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये ब्लैक टाइप का USB Cable है। तो इनका मतलब होता है इनकी जो जनरेशन है वो 2.0 है, मतलब कि इनकी जो स्पीड है वो 500 Mbps तक जा सकती है। कोई भी डेटा ट्रांसफ़र की स्पीड है वो 500 MB तक जा सकती है। अब ऐसा नहीं है कि आ, सभी डिवाइस में हमें 500 Mbps की स्पीड मिलेगी, वो डिवाइस के ऊपर भी आ, थोड़ा बहुत डिपेंड होता है। अब हाँ, ऐसा नहीं ये टाइप सी है इसलिए आपको यहाँ पे आ, और भी कलर देखने को मिल सकता है, यहाँ पे ये वाइट में भी देखने को मिल सकता है। तो उसका मतलब ये नहीं कि वो 1.0 है, ये 2.0 भी हो सकता है। यहाँ पे वाइट हो या फिर ब्लैक हो, तो ये दोनों में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो सकता है। आजकल मार्केट में ज़्यादातर यही यूज़ होता है 2.0। अब बात आती है ब्लू की। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये ब्लू टाइप का सॉकेट है, तो इनका मतलब होता है 3.0 और यहाँ पे हमें 3.1 और 3.2, तो ये तीनों ही हमें एक एक जैसे ही देखने को मिलेंगे। थ्री पॉइंट वन और 3.0 वो हल्का सा थोड़ा बहुत ग्रीन टोन ग्रीन टोन में देखने को मिलेगा, बाकी ओवरऑल सभी चीज़ें सेम ही है। तो ये 3.0 है और इनकी speed one G B P S के आसपास जा सकती है अगर जो भी डिवाइस वगैरह है वो अच्छे कंपेटेबल है तो। अदरवाइज़ ज़्यादातर मार्केट में अब ये 3.0 आ चुके हैं, इसलिए आपको चार्जिंग की स्पीड में भी काफ़ी मतलब कि ज़्यादा स्पीड देखने को मिलेगी। और इनके साथ साथ एक और भी कलर है तिल करके, तो उसमें हल्का सा ग्रीन टोन देखने को मिलेगा, बाकी वो 3.1 है और 3.2 है। तो यहाँ पे हमें जी बी पी एस में स्पीड मिलेगी और ये अभी मार्केट में ज़्यादातर देखने को नहीं मिलता, ब्लू ही हमें देखने को मिलता है। अब बात आती है रेड की। तो ज़्यादातर मतलब कि मैंने अभी मार्केट में देखा तो वहाँ पे रेड टाइप के जो भी पोर्ट्स होते हैं वो मैंने ज़्यादातर केसेस में नहीं देखा। वन प्लस के केबल्स में देखने को मिल रहा है, लेकिन वो क्या पता वो उनके जो कलर होता है वाइट एंड रेड उनके हिसाब से प्रोवाइड किया गया हो, वो अभी हम अच्छे तरीके से नहीं कह सकते। लेकिन वहाँ पे हमें 3.1 जनरेशन 1 और जनरेशन 2 के ही देखने को मिलेंगे, बाकी ज़्यादातर रेड हमें देखने को नहीं मिलता। उनकी जो स्पीड होती है काफ़ी कमाल की होती है, फाइव जी बी पी एस के आसपास इनकी जो स्पीड होती है वो जा सकती है। अब बात आती है येलो की। तो येलो तो अभी मार्केट में बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है, मतलब कि मैंने कहीं पे भी नहीं देखा है। उसमें हमें टू टाइप की जनरेशन देखने को मिलती है, 2.0 और 3.0। और ये जो केबल होता है वो स्लीप एंड चार्ज के नाम से भी जाना जाता है, मतलब कि अगर आपने अपना लैपटॉप स्लीप में स्लीप मोड में आपने बंद कर दिया है तो वो आपकी जो चार्जिंग है अगर आप उसमें से मोबाइल चार्ज करना चाहते हो तो वो डेफिनेटली ऑन ही रहेगा। तो इसको इसलिए स्लीप एंड चार्ज भी बोल सकते हैं। अब लास्ट में बात आती है ऑरेंज की। तो ऑरेंज में हमें सिर्फ और सिर्फ 3.0 की ही जनरेशन देखने को मिल जाती है और यहाँ पे इनको भी हम स्लीप एंड चार्ज के नाम से जान सकते हैं। तो ये सभी केबल्स अलग-अलग टाइप के पोर्ट के हिसाब से डिवाइड किए जाते हैं और उनकी स्पीड होती है वो भी उनके कलर कोड के हिसाब से ही प्रोवाइड की जाती है। और अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट में कह सकते हो और वीडियो पसंद आए तो Like Share और सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा।